Hello everyone, welcome to Feedback Academy. I am PV Sharma and आज हम लोग डिस्कस करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो current affairs के हो सकते हैं नाइनटीन्थ ऑफ जून के। ओके, इसके साथ ही मैं आपको पिक्चर्स के थ्रू तरीके बताऊंगा कि कैसे याद करें क्वेश्चंस को, क्योंकि पिक्चर्स के थ्रू याद करने से एक मेंटल इमेज बनती है एंड एग्जाम के टाइम पे आपको रिकॉल करने में आसानी होगी एंड आपके क्वेश्चंस बिल्कुल सही बनेंगे, बिना डाउट के आपको कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। प्लस हम लोग आपको लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब अलर्ट्स के बारे में बताएंगे। बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन में भी बहुत ज़्यादा इंजीनियर्स की वैकेंसीज निकली है, सो वो कैसे निकली है, वो क्या-क्या अप्लाई करना है और कहाँ से अप्लाई करना है, वो भी इस वीडियो में आपको बताएंगे अगर आपने वीडियो लास्ट तक देखी, राइट। सो चलिए फिर आज की पढ़ाई शुरू करते हैं। सो, पहला प्रश्न ये रहा आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर। Which country is elected as the non permanent member of UN Security Council? UN Security Council के नॉन परमानेंट मेंबर कौन सी कंट्री बनी है अभी रिसेंटली? तो आपको इंडिया तो पता ही होगा, मगर इंडिया अकेली कंट्री नहीं है जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की नॉन परमानेंट मेंबर बनी है, राइट। आयरलैंड भी बनी है, मेक्सिको भी बनी है और नॉर्वे भी बनी है। ये चारों की चारों कंट्रीज जो हैं वो नॉन परमानेंट मेंबर्स बनी हैं, राइट। सो ये इंडिया का फ्लैग है, ये आयरलैंड है, ये मेक्सिको का फ्लैग है एंड ये नॉर्वे का फ्लैग है। सो, अगर हम लोग यूएन नेशंस की बात करें सो पांच परमानेंट मेंबर्स होते हैं एंड दस नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं, राइट। सो रोटेशन वाइज सबका इलेक्शन होता है। इस साल इंडिया जीती है अपने इलेक्शंस में एंड इससे पहले वो 1950, 1951 में, 1967 में, 72 में, 77 में, 84, 91 एंड 2011 में भी मेंबर रह चुकी है, राइट। इसके साथ ही आयरलैंड, मेक्सिको और नॉर्वे भी इस बार इलेक्ट हुई हैं। इंडिया के बारे में बात करें so India permanent representative to United Nation कौन है? इससे पहले, इनसे पहले थे सईद अकबरुद्दीन, मगर अभी जो प्रेजेंटली हैं वो है टी एस तिरुमूर्ति, जिनकी फोटो भी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। सो इस क्वेश्चन को देखो, इंडिया तो आपको पता ही होगा, मगर कोई भी एग्जामिनर को क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट बनाना हुआ सो वो इंडिया ऑप्शन में नहीं देगा, वो आयरलैंड दे देगा या फिर वो मेक्सिको दे देगा, राइट। सो आपको किसी भी टॉपिक के बारे में पूरी जानकारी होनी ज़रूरी है, राइट। एंड आपको ये भी पता होना चाहिए कि India permanent representative to UN कौन है, because अभी ये रिसेंटली ही चेंज हुए हैं एंड इसलिए ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें so who will host fourth Asian Youth Para Games 2021? So Asian Games Para Games 2021 ये जो पैरालंपिक्स होते हैं वो वाले प्लेयर्स इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। एशियन पैरालंपिक कमेटी एपीसी इसको कंडक्ट कराता है, ओके। सो वो होगा बहरीन में।
राइट, बहरीन में होंगे दिसंबर 2021 में। इसमें कौन कौन से स्पोर्ट्स हिस्सा लेंगे? इसमें एथलेटिक्स हो गया, badminton, bocce, goal ball, para taekwondo, power lifting, swimming, table tennis, wheelchair, basketball, right. ये सारे जितने भी गेम्स हैं ये हिस्सा होंगे, ये पार्टिसिपेट कर सकते हैं जितने भी एथलीट्स हैं वो सब। ओके, क्योंकि हम लोग अब बहरीन के बारे में बात कर रहे हैं, सो बहरीन पैरालंपिक कमेटी के जो चेयरमैन हैं वो कौन है? Sheikh Mohammed bin Dawood Al Khalifa, right. And king of Bahrain important है। किंग ऑफ बहरीन कौन है? वो है हमद बिन ईसा अल खलीफा। ओके, आप खलीफा याद रखो सिर्फ, खलीफा वैसे भी बहुत लोगों को बहुत याद रहेगा, okay, because of good and bad reasons both. So capital of Bahrain कौन है? कैपिटल ऑफ बहरीन है मनामा, ठीक है, कैपिटल ऑफ बहरीन है मनामा। एंड करेंसी क्या है बहरीन की? वो है बहरीनी दिनार। ओके, सो इस क्वेश्चन में भी आपने तीन से चार इंफॉर्मेशन याद करी। जिस भी क्वेश्चन को आप याद करो उनको फोटोज के साथ याद करो। अब जैसे एशियन पैरालंपिक कमेटी है, राइट, एंड ये आप फोटो देख रहे हो तो आपको पता होगा कि हाँ पैरालंपिक कमेटी है वो बहरीन में है। बहरीन कहाँ आता है वो आप मैप से याद करो, कोई भी जगह को आप लोकेशन से याद करो। बहरीन आता है यहाँ पे, वो एक अरब नेशन है। जैसे कि आप देख रहे हैं ना, ये जो शेप बन रही है ये है सऊदी अरेबिया। अगर आप एक्सटेंडेड मैप में देखेंगे तो सऊदी अरेबिया के पास यहाँ पे आता है कतर, ये है यूएई, और छोटा सा नेशन जो है ना ये होता है बहरीन, ये यहाँ पे है बहरीन। ओके, सो मैप्स के थ्रू किसी भी लोकेशन को याद करोगे तो ज़्यादा आसानी से याद होगा। इसलिए हम लोग बार-बार कहते हैं कि current affairs हो गया, जीके हो गया, कोई भी सब्जेक्ट हुआ उसको पिक्चर्स के थ्रू याद करो, एक मेंटल इमेज बनाओ अपने दिमाग में। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें, so in how many states government of India is to implement Garib Kalyan Rozgar Abhiyan. So ये जो अभियान है वो कितनी स्टेट्स में इंप्लीमेंट होगा? वो इंप्लीमेंट होगा सिक्स स्टेट्स में। वो कौन-कौन सी है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा, झारखंड और बिहार। ओके, सो इस स्कीम के तहत होगा क्या, ये जितने भी हमारे माइग्रेंट लेबरर्स हैं जो डिफरेंट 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 स्टेट से वापस अपनी स्टेट में अपने घर आए हैं, सो अब उनको वापस अगर हम दोबारा उनकी जो जहाँ पे वो काम कर रहे थे वहाँ पे भेजेंगे, सो वो बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होगा और फीजिबल भी नहीं होगा, वो पॉसिबल नहीं है, राइट। सो इसलिए बेहतर यही है कि वो जहाँ पे आए हैं वहीं पे उनको काम दे दिया जाए। सो ये जो योजना है, ये जो रोजगार अभियान है, ये इन्हीं लोगों को एम्पावर करेगा और उनको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगा कि वो उसी स्टेट में उसी जगह कुछ ना कुछ एम्प्लॉयमेंट कर सकें, राइट। और ये लॉन्च कहाँ पे हुआ है? ये खगारिया डिस्ट्रिक्ट में लॉन्च हुआ है, बिहार में। सो दो तीन क्वेश्चन बन सकते हैं इस क्वेश्चन से। एक तो कितनी स्टेट्स है, वो है छः। एक कौन सी डिस्ट्रिक्ट से लॉन्च हुआ है, वो है Khagaria district Bihar, right. And ये क्या है? ये बेसिकली अपॉर्चुनिटी देता है जो माइग्रेंट लेबर्स वहीं पे काम कर सके जहाँ पे वो अपने घर में आए हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें so Fitch Ratings gave India sovereign rating at Fitch Ratings एक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, एक इंस्टीट्यूशन है, इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन जैसे मूडीज हो गया, एस एन पी हो गया, इसने इंडिया की सॉवरेन रेटिंग कितने पे रखी है और उसको कौन से स्टैंडर्ड पे रखा है? सो, उसने रखा है बी, ट्रिपल बी माइनस पे। ओके, डिफरेंट डिफरेंट एजेंसीज ने डिफरेंट डिफरेंट रेटिंग्स दिए हैं। हम लोगों को पता है कि हमारी इकोनॉमी जो है वो बहुत डामाडोल हो चुकी है अभी फ़िलहाल, एंड इसलिए जितनी भी एजेंसीज हैं उन्होंने हमारी रेटिंग गिरा दी है। सॉवरेन रेटिंग होता है कि अगर बाहर का कोई इंसान फॉरेन इन्वेस्टमेंट अगर इंडिया में लगेगा तो वो जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है कितना सिक्योर है, क्या उसको रिटर्न मिल सकता है वापस जो भी बिजनेसमैन इंडिया में इन्वेस्ट करेगा। सो ट्रिपल बी माइनस की रेटिंग है कि उसको अभी रिटर्न मिलने के चांसेस कम है, रिस्क ज़्यादा है। ओके, ऐसे ही एजेंसीज हमने बात करी थी, एक मूडीज एजेंसी की बात करी थी, उसने भी बी ए ए टू से बी ए ए थ्री हमारी रेटिंग कर दी है, मतलब कि गिरा दी है। एंड एस एन पी एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसने भी ट्रिपल बी माइनस रेटिंग हमको दी है। ओके, सो तीन ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनकी रेटिंग इंडिया के प्रति आई है उसकी इकोनॉमी को लेकर। सो आपको इन तीनों की रेटिंग्स याद करनी है। ओके, और इसने जो स्टेटस रखा है इंडिया का वो नेगेटिव कर दिया है इकोनॉमिक ग्रोथ का रादर देन स्टेबल। पहले स्टेबल था मगर अब हो गया है नेगेटिव। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करें, so where will seventy fifth victory day parade of world war two be held in 2020? वो कहाँ पे होगी? वो होगी मॉस्को में। मॉस्को कहाँ है? मॉस्को है रशिया में, right. So basically twenty fourth June 2020 को होगी एंड रशिया जो है वो सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी मना रहा है उसकी जीत के सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। अब वो कितना जीता कितना हारा वो तो दूसरी वीडियो का मैटर है, वो किसी और दिन डिस्कस करेंगे, मगर ये इंपॉर्टेंट है कि वो सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी है विक्ट्री डे परेड की एंड उसमें इंडिया के जो मिलिट्री है वो भी इनवाइटेड है एंड इसलिए हमारा जो डिफेंस मिनिस्ट्री है एक डेलीगेशन वो भेजेंगे tri service contingent, right. Tri service मतलब कि तीनों सर्विसेज, इंडियन आर्मी हो गया, इंडियन नेवी हो गया और इंडियन एयरफोर्स, तीनों सर्विसेज के वो डेलीगेशन भेजेंगे इस विक्ट्री डे परेड में। प्रेसिडेंट कौन है रशिया के? वो है व्लादिमीर पुतिन, जिनकी फोटो आप देख सकते हैं। प्लस मॉस्को वहां के कैपिटल है जहां पे ये विक्ट्री डे परेड होगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें सो एडीबी, एडीबी क्या है? एशियन डेवलपमेंट बैंक। इन्होंने इंडिया की इकोनॉमी का प्रोजेक्शन कितना दिया है कि वो फिस्कल ईयर 2021 मतलब कि अगले साल कितने परसेंट से ग्रो होगी, वो उन्होंने दिया है 4%, राइट। अब मैंने आपको एक बार और बताया था कि जो एडीबी है एशियन डेवलपमेंट बैंक, उसमें मेजॉरिटी पैसा जो है वो जापान का है, इसलिए जो जितने भी प्रेसिडेंट हैं एडीबी के आज तक वो सारे जापानीज ही होते हैं। सो, अभी जो प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट है वो भी जापानीज हैं, उनका नाम है मासात्सुगु आसाकावा। ओके, सो ये इंपॉर्टेंट है, ये आ सकता है किसी भी, किसी ना किसी एग्जाम में, अगर बैंकिंग से रिलेटेड होगा तो ज़्यादा प्रोबेबिलिटी बन जाएगी इस क्वेश्चन के आने की।
और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 2022 की भी ग्रोथ का प्रोजेक्शन दिया है, वो दिया है पाँच परसेंट। सो ट्वेंटी वन का दिया है चार परसेंट और ट्वेंटी टू का दिया है ट्वेंटी ट्वेंटी टू का पाँच परसेंट। इन्होंने कहा है कि जो हमारी इकोनॉमी गिरी है बिकॉज ऑफ वेरियस रीजंस, उसकी वजह से ही हमारा जो प्रोजेक्शन है वो चार परसेंट है, अदरवाइज वो अच्छा खासा छः से सात परसेंट पे ग्रो करता। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सो कितनी इंडियन फर्म्स डब्ल्यू ई एफ है world economic forum, W E F twenty twenty technology pioneers, मतलब कि जो टेक्नोलॉजी के प्रथम अन्वेषक हैं, मतलब कि जो उनके संस्थापक हैं वो कौन है, राइट। इन्होंने हंड्रेड कंपनीज की लिस्ट निकाली है जिसमें से दो इंडियन फर्म्स आई हैं। वो इंडियन फर्म्स कौन-कौन सी हैं? वो इंडियन फर्म्स है जेस्ट मनी और स्टेल एप्स। ओके, जेस्ट मनी क्या है? जेस्ट मनी क्या है? एक artificial intelligence based digital lending platform है, मतलब कि वो क्रेडिट देता है लोगों को, ईएमआई देता है। इस लोगों से आप याद कर सकते हैं कि वो क्या करता है, ईएमआई फॉर एवरीवन, मतलब कि डिजिटल, जैसे आपने धनी ऐप सुना होगा, एम एस धोनी जिसका ऐड करता है धनी ऐप, वो क्या करते हैं, उसका कोई बैंक नहीं है, वो डिजिटली पैसा लोन करता है। तो ऐसे ही जेस्ट मनी ऐप है, ओके, वो डिजिटली पैसा लोन करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्निक यूज करके। प्लस टेल ऐप्स क्या है? टेल ऐप्स है data led internet of things based startup है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या होता है? लाइक फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑफिस में बैठे हैं और आपको अपने घर की लाइट बंद करनी है, राइट, सो अगर आपकी लाइट में वाईफाई सेंसर लगा हुआ है, प्लस आपका वाईफाई ऑन है, कुछ कनेक्टिविटी ऐसी है कि आप ऑफिस में बैठे हुए अपनी घर की लाइट बंद कर सकें with the help of internet. So उस पूरे सेटअप को बोलेंगे इंटरनेट ऑफ थिंग्स। ये एक एग्जाम्पल दिया है मैंने कि इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या होता है। सो स्टेलैप्स जो होता है वो ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशंस निकालता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स को यूज करके। ओके, सो यही दो कंपनीज हैं जो W E F world economic forum की ट्वेंटी ट्वेंटी टेक्नोलॉजी पायनियर्स में शामिल हुई हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, which organisation launched pay as you fly. Okay, so ये क्वेश्चन हमने डिस्कस करा था, मगर मैंने ये टर्म नहीं बताया था आपको, इसलिए ये क्वेश्चन मैंने आपको अब दोबारा हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। सो ये बेसिकली ये H D F C Ergo और ट्रोपोगो मिलके कर रहे हैं। सो इसमें क्या है, इसमें ड्रोन्स का इंश्योरेंस प्रोवाइड कराया जाएगा। इसमें क्या होगा कि जब भी ड्रोन्स जो हैं वो सर्वे के लिए यूज़ होंगे, मैपिंग के लिए यूज़ होंगे, मॉनिटरिंग के लिए यूज़ होंगे या डिजास्टर रिलीफ इनिशिएटिव्स में यूज़ होंगे, तो हो सकता है उन ड्रोन से कोई प्रॉपर्टी डैमेज हो जाए या फिर किसी इंसान को चोट लग जाए, तो उस इंसान का इंश्योरेंस, मतलब उस इंसान को सही करने में या उसको कॉम्पेंसेशन देने में जो पैसा लगेगा वो ड्रोन ऑपरेटर को नहीं देना पड़ेगा, वो ये पर्टिकुलर कंपनी देगी, that is H D F C Ergo and Tropogo. Okay, H D F C Ergo के एम डी और सी ई ओ कौन है? वो है रितेश कुमार, एंड उनके जो हेडक्वार्टर्स है वो कहाँ है? मुंबई, महाराष्ट्र में। ओके, एंड ट्रोपोगो कहाँ की कंपनी है? ट्रोपोगो है यूके based company, that is United Kingdom की कंपनी है ये।
क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, हम लोग कब ऑब्जर्व करते हैं सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे? हम लोग ऑब्जर्व करते हैं एटीन्थ ऑफ जून को। सो गैस्ट्रोनॉमी का मतलब क्या होता है? लोकल फूड और क्विजीन। और सस्टेनेबिलिटी का मतलब क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट जो भी कल्चर्स होते हैं उसमें जो भी खाना बनता है, जिस भी तरीके से बनता है, उसको सस्टेनेबल तरीके से बनाना चाहिए ताकि जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो ठीक से यूज हों, ऐसे कि वो फ्यूचर के लिए भी बच सकें, प्लस जो प्रेजेंट नीड है उनको भी फुलफिल कर सकें, राइट। सो ये रीअफर्म करता है, ये एश्योर करता है कि जितने भी कल्चर्स हैं, जितने भी सिविलाइजेशन है, उनके जो खान पान का तरीका है वो सस्टेनेबल हो, वो अच्छी तरह हो और वो हमारे जितना भी एनवायरनमेंट है उसको कंट्रीब्यूट करे सस्टेनेबली। ओके, सो मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ भी खा लो, चमगादड़ खा लो, सांप बिच्छू खा लो, राइट। अलग अलग कल्चर का मतलब होता है कि आप दूसरे को ध्यान में रखते हुए, हमारी फ्यूचर जनरेशन को ध्यान में रखते हुए आज की जनरेशन की जितनी भी पूर्तियां हैं वो पूरी करें, राइट, जितनी भी उनकी ज़रूरतें हैं वो पूरी करें। इस चीज़ का मतलब होता है सस्टेनेबिलिटी। ओके, और गैस्ट्रोनॉमी का मतलब होता है फूड और क्विजीन। तो ये नहीं करना है बिल्कुल भी, अच्छे से खाना बनाओ, जितने भी कल्चर्स हैं उनके रिस्पेक्ट करो। ओके, सो ये कब स्टार्ट हुआ था? ये हुआ था यूएन ने स्टार्ट करा था, यूनाइटेड नेशंस ने, एंड ये स्टार्ट हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2016 में। ओके, अब आप मुझे बताइए यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल कौन है? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखिए। जो भी सही आंसर करेगा और जितने भी लोग सही आंसर करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम उनका नाम शोकेस करेंगे, जिससे कि और लोग भी उनसे मोटिवेट हों। लास्ट क्वेश्चन है, मारुति सुजुकी ने अभी कौन से बैंक के साथ पार्टनरशिप करी है जिससे कि वो अपने कस्टमर्स को फाइनेंसेस प्रोवाइड कर सके आसानी से एंड आसान रेट्स पे? सो, उन्होंने करी है करूर वैश्य बैंक के साथ, राइट। करूर वैश्य बैंक कहाँ का बैंक है? वो है तमिलनाडु का बैंक। एंड उनके जो सीईओ हैं वो कौन है? P R Seshadri, right. Maruti Suzuki के सीईओ कौन है? वो है केनिची आयुकावा। एंड इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है? न्यू दिल्ली में। जो जितने भी उनके क्लाइंट्स हैं उनको आसान रेट्स पे और फ्लेक्सिबल फाइनेंसिंग प्रोवाइड कराने के लिए इन दोनों ने टाई अप करा है। ओके, अब थोड़ा सा रिक्रूटमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन में बहुत सारी जॉब्स निकली हैं, एई की पर्टिकुलरली असिस्टेंट इंजीनियर्स की 192 पोस्ट निकली हैं इसमें, राइट। सो इसको कैसे अप्लाई करना है, कहाँ से अप्लाई करना है, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको बता दिया है। ओके, सारा लिंक जितने भी डायरेक्ट वेबसाइट का जहाँ से आप डायरेक्ट नोटिफिकेशन देख सकते हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ओके, एंड आपको अगर रिक्रूटमेंट्स की डायरेक्ट पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे ले सकते हैं, और जितने भी हमारे वीडियोस हैं हमारे चैनल पे सबकी पीडीएफ जो है टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है, राइट। ऐसे ही NHAI national highway authority of India में फाइनेंशियल ग्रेजुएट्स की निकली है, दैट इज जिन्होंने बीकॉम कर रखा है उनकी जॉब्स निकली है वहाँ पे। HPSSC हिमाचल प्रदेश का जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है वहाँ पे बहुत सारी मिक्स्ड वैकेंसीज निकली हैं, लॉ की निकली हैं, टीचर की निकली हैं, इंजीनियर्स की निकली हैं, ऑफिस असिस्टेंट और क्लर्क्स की निकली हैं। तो आप किसी भी बैकग्राउंड से हो, किसी भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के हो, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। प्लस TMB में अभी कंपनी सेक्रेटरी की निकली हैं रिक्रूटमेंट्स। तो जितने भी रिक्रूटमेंट्स हैं, देखो अगर आप डिफरेंट डिफरेंट साइट्स पे जाओगे ना तो हज़ार तरीके के डाउनलोड बटन आपको देखने पड़ेंगे, फिर चार बार आप गलत दबाओगे, पांचवी बार सही होगा। हमारे केस में फ़ायदा ये है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, डायरेक्ट आपको नोटिफिकेशन पे पहुंचाएगा। और अगर आपको उतनी भी मेहनत नहीं करनी तो आप टेलीग्राम ग्रुप पे डायरेक्ट पीडीएफ हमारी एक्सेस कर सकते हो। प्लस आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करो, जिससे कि आपको कोई भी गाइडेंस चाहिए हो पढ़ाई से रिलेटेड, या फिर पढ़ाई से रिलेटेड नहीं है, गर्लफ्रेंड भाग गई या कुछ प्रॉब्लम हो रही है, मन नहीं लग रहा, कुछ भी हो रहा है, राइट, आप हमें डिस्कस कर सकते हो, हम हर तरीके से आपकी हेल्प करेंगे। हमारा हैंडल है feedback academy official. Okay, so आज की वीडियो इतनी ही है। आई होप कि आपको पसंद आई हो। कोई भी सजेशन है, कोई भी आप पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं जिससे कि आपकी प्रिपरेशन में हेल्प हो, सो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं, हम डेफिनेटली उस पर वीडियो बनाएंगे। So thank you very much and stay safe and stay at home.